हेलो केट्स, वेलकम टू बालगुइंदम लेर्निंग आप, आज हमारा सब्जेक्ट है आओ हिंदी सिखे, हिंदी की वर्क बुक में हमने कल किया था, लास्ट टाइम किया था पेज नमबर एट और आज हम करेंगे पेज नमबर नाइन आखी मात्रा के शब्त, सबसे हम लिखेंगे पहले, देखें क्या लिखा है सबसे पहले त में आ की मात्रा त और र में आ की मात्रा रा ता रा अब किस विक्चर हैं किसकी विक्चर हैं ताला तो हम लिखेंगे त में आ की मात्रा त और ल में आ की मात्रा ला ताला अब हैं ह में आ की मात्रा हा और थ में आ की मात्रा थ लिखने अब उसके बाद में क्या लिखा हुआ है म में आ की मात्रा मा और त में आ की मात्रा ता अब है क में आ की मात्रा का और ल में आ की मात्रा ला आप किसकी पीक्चर है चा ता-च में आण की मात्रा चाः और त में आण की मात्रा ता thrive陪े मैंने तीनों लाइन को touch करके लिखा है आप भी अच्छ से सारी line को देखके ध्यान से लिखना है तो मैं akshar फिर से पढ़ रही हूं त में आखी मात्र त और र में आखी मात्र रा लेकिन आप पैसे नहीं पड़ेंगे आप सीधा पड़ेंगे त और रा त रा त ला त ला हाथ हाथ न व चाथ इसी तरह से आपको ये जो तीनो लाइन्स है, इन तीनो लाइन में लिखना हैं, पेज नंबर नाइन में एक बार फिर से मैं आपको लिखके दिखा रही हूँ, देखिए, सारी एकदम लाइन्स में टच करके, त में आकी मातरता, और रा, तारा, ता, ला, ताला, हा, थ, हात, इधर देखिए हा के उपर लाइन आएगी और थ की इस लाइन के उपर आएगी थ के उपर ये जो गोल होता है इसके उपर लाइन नहीं आएगी हा थ हा ना व ना माता काला चाता इस तरह से बहुत ही अच्छी राइटिंग में सुन्दर वाली राइटिंग में आपको पेज नमबर नाइन में आ की मातरा के शब लिखने है और शब्दों को जब आ बोलेंगे आ की मातरा को मिला के बोलेंगे ता रा ता नहीं बोलेंगे सीधा बोलेंगे ता रा ता आ ता यह एपर लिखने ओके तैंक यू